देखिए, आज मैं आपके सामने बहुत ही शानदार केस लेके आया हूँ। ये देखिए, एक गाय दिखा रहे हैं, इसके जबड़े पे सूजन है। तो मैं आपको इस सूजन के पूरा ट्रीटमेंट बताने वाला हूँ, हमें क्या क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए क्या क्या दवाई खिलानी चाहिए, सारी जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। आप वीडियो को स्किप करके न देखिए, वीडियो को पूरा देखिए। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबा लें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें। धन्यवाद। देखिए, मैं आज आपको ये देखिए सूजन बता रहा हूँ, जबड़े पे बहुत ज़्यादा सूजन आता जाता है कभी कभी पशुओं को। ये देखिए, तो हमें इसका ये देखिए, इसको हम दबा के भी देख लेते हैं, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं भरा हुआ है, बिल्कुल सूजन है। ये ज़्यादातर पशुओं में, गाय भैंस में होता रहता है। ये देखिए, इस तरीके का सूजन ज़्यादातर पशुओं में आता रहता है। तो देखिए, हमें इसका ट्रीटमेंट, पूरा ट्रीटमेंट बताने वाला हूँ, इसको कैसे ठीक करेंगे, और बहुत ही बढ़िया केस है। ये देखिए, ये सूजन बहुत ज़्यादातर पशुओं में पाया जाता है, ज़्यादातर गाय भैंस में ज़्यादा देखने को मिलता है। तो मैं आपको इसका पूरा इलाज बताने वाला हूँ। ये देखिए, इस तरीके से इस गाय के जबड़े पे बहुत ज़्यादा सूजन है, इसने चारा पानी बिल्कुल बंद कर दिया। कभी-कभी इस सूजन के कारण पशुओं का टेम्परेचर भी हाई हो जाता है। तो हमें पूरा डायग्नोस करने के बाद इलाज करना चाहिए। हमें क्या इलाज करना चाहिए ये मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ये देखिए, इस तरीके से बहुत ज़्यादा सूजन आ गया इसके, और इसने चारा पानी बिल्कुल बंद कर दिया। दो तीन दिन से इसके जबड़े पे सूजन होने के कारण आज पशुपालक ने इलाज करवाने के लिए हमें बुलाया गया। ये देखिए, तो मैं आपको पूरा प्रॉपर ट्रीटमेंट बताने वाला हूँ। ये देखिए, इस तरीके से बहुत ज़्यादा सूजन आ जाता है, पशु सुस्त हो जाता है, चारा पानी बिल्कुल बंद कर देता है इस बीमारी में। और सूजन ज़्यादा होने के कारण कभी-कभी पशुओं की मृत्यु भी हो जाती है। इसलिए हमें समय रहते इसका ट्रीटमेंट कर, करवा लेना चाहिए। ट्रीटमेंट के रूप में मैं आपको बता देता हूँ, सी पी एम क्लोरोफेरामिन ये लगाएंगे हम। ये देखिए, सी पी एम जो रहता है ये हम लगाएंगे। इसके बाद मैं आपको दूसरा इंजेक्शन बता देता हूँ, ये सी पी एम लगाएंगे। इसके बाद दूसरा इंजेक्शन निमोसुलाइड पैरासीटामोल, जो कि दर्द सूजन अकड़न कैसा भी सूजन हो, कैसा भी दर्द हो, बहुत जल्दी रिजल्ट मिलता है इस इंजेक्शन से, और बहुत जल्दी जल्दी पशुओं को रिकवर कर लेता है और बहुत जल्दी ठीक कर देता है। देखो, निमोसुलाइड इसमें सौ एम जी होता है, पैरासीटामोल डेढ़ सौ एम जी होता है और बेंजिल एल्कोहल दो परसेंट होता है। बहुत ही बढ़िया रिजल्ट है इसका सभी बीमारियों में। और इसके बाद हम बी कॉम्प्लेक्स लगाएंगे, Belamyl liver extract with vitamin B twelve. ये देखिए, ये पशु यदि चारा पानी बंद कर देता है उस कंडीशन में हम पशुओं को चारा पानी खिलाने के लिए, भूख खोलने के लिए और लीवर को सुचारू चलाने के लिए इसको लगाएंगे। ये देखिए, इसके बाद मैं एंटीबायोटिक बता देता हूँ, एम्पीसिलिन क्लोक्सोसिन वेट क्लॉक्स दो ग्राम उपयोग कर रहे हैं। इसमें पशु छोटा है, तीन साल का, इसलिए हम ये लगाएंगे। ये देखिए, सबसे पहले मैं आपको इंजेक्शन बता देता हूँ, सी पी एम क्लोरोफेरामिन, ये हम ten M L I M route से लगाएंगे। ये देखिए, स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहा है सी पी एम क्लोरोफेरामिन, जो भी मिल जाए हमें, ये टेन एम एल हम I am route से लगाएंगे इसको। ये देखिए, बिल्कुल आराम से लगाना है, कोई जल्दबाजी नहीं करना है। ये देखिए, हम मैं अब आपको बता देता हूँ, ये देखिए I am injection कैसे लगाते हैं, इसके मेरे चैनल पे वीडियो बना रखा है, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिए। ये देखिए I am root से हम लगा रहे हैं और बिल्कुल आराम से लगाएंगे, बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करना है और ज़ोर ज़बरदस्ती बिल्कुल भी नहीं करना है, बिल्कुल आराम से लगा देंगे धीरे धीरे करके। ये देखिए, ये देखिए बिल्कुल आराम से लगा दिया। पहला इंजेक्शन हमने सी पी एम लगाया टेन एम एल। इसके बाद हम सिरिंज को अच्छे साफ पानी से धोएंगे। ये देखिए सिरिंज हम अच्छे साफ पानी से धोने के बाद दूसरा इंजेक्शन एम्पीसिलिन क्लोक्सोसिन दो ग्राम I am root से लगाएंगे। ये देखिए आराम से इंजेक्शन खींचेंगे, उसके बाद बिल्कुल आराम से लगाएंगे और ये भी हम I am root से लगा रहे हैं। ये देखिए इंट्रामस्कुलर रूट से लगा रहे हैं और बिल्कुल आराम से लगा रहे हैं, कोई ज़ोर ज़बरदस्ती जल्दबाजी नहीं कर रहे हैं। ये देखिए बिल्कुल आराम से लगा रहे हैं। जब भी हम इंजेक्शन लगाएं हम पशु को अच्छी तरीके से कंट्रोल कर लेना है, उसके बाद ही हमें इंजेक्शन लगाना है, कोई ज़ोर ज़बरदस्ती जल्दबाजी नहीं करना है, पूरी तरीके से पशु कंट्रोल हो जाए उसके बाद ही हमें इंजेक्शन लगाना है। ये देखिए उसके बाद हम सिरिंज को अच्छी साफ धोएंगे और उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ बेलामिल इंजेक्शन लगा रहे हैं, ये भी हम ten M L I M route से लगाएंगे। ये देखिए हमने बेलामिल को भरा है, दूसरा इंजेक्शन टेन एम एल और ये भी हम I am root से लगाने जा रहे हैं। ये देखिए ये भी I am root से लगेगा, बिल्कुल आराम से लगाना है, कोई ज़ोर ज़बरदस्ती जल्दबाजी नहीं करना है। जब भी पशु चंचलाहट करे, ज़ोर ज़बरदस्ती करे, हमें रुक जाना है, उसके बाद धीरे धीरे करके इंजेक्शन लगाना है। इससे क्या है, जल्दबाजी में पशुओं को गठान होने का डर रहता है, सूजन आने का डर रहता है, इसलिए जब भी हम I am root से इंजेक्शन लगाएं बिल्कुल आराम से लगाएंगे। ये देखिए हमें हर बार सिरिंज को साफ पानी से धोना है और उसके बाद ही हमें इंजेक्शन लगाना है। इसके बाद मैं आपको बता देता हूँ, दर्द सूजन जितना भी हो, अकड़न हो, लंगड़ाहट हो, उसके लिए nimesulide, paracetamol, Doloben plus injection बता रहा हूँ। ये हम टेन एम एल, ये भी हम I am root से लगाएंगे। ये देखिए बिल्कुल ये क्या ऑयली बेस में रहता है, सिरिंज में भरने में भी टाइम लगता है और इस इंजेक्शन लगाने में भी टाइम लगता है। जब भी हम ये लगाएंगे बिल्कुल आराम से लगाना है, इसमें कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करना है, जल्दबाजी नहीं करना है। बिल्कुल ऑयली बेस में रहता है, बिल्कुल गाढ़ा रहता है, तो इसको हमें भरने में भी दिक्कत रहती है और लगाने में भी बहुत स्लो लगता है, तो हमें इसका विशेष ध्यान रखना है। जब भी हम लगाएँ अंदर डीपली लगाएंगे, ऊपर नहीं रहना चाहिए बिल्कुल भी। यदि हम ये इसको ऊपर लगा देते हैं तो पशुओं को सूजन आने का डर रहता है। ये देखिए नीडल हमने लगा दी है, डीप लगाई है और बिल्कुल आराम से उतारेंगे इसको। ये देखिए बिल्कुल आराम से लगेगा ये टेन एम एल। ये कैसा भी सूजन हो उसको बहुत जल्दी रिकवर कर लेता है, पशु चारा पानी बंद कर देता है उसको भी ठीक कर देता है और बहुत जल्दी आराम देता है। ये देखिए ये हमने लगा दिया है। ये सारा ट्रीटमेंट हम कर देते हैं तो पशुओं का सूजन में बहुत जल्दी आराम मिल जाता है और पशु भी ठीक होने का पूरा पूरा चांस रहता है। यह ट्रीटमेंट करने के बाद मैं आपको दवाई बता देता हूँ हमें क्या क्या दवाई पशुओं को खिलानी है। हमें दो से तीन दिन तक पशुओं को दवाई खिलानी है। देखिए मैं स्क्रीन पर दवाई दिखा दिखाई दे रही है। इस तरीके इस प्रकार हमें देखिए मैं आपको दवाई बता देता हूँ। इन चारों में से हमें कैसे खिलानी है। देखो, सबसे पहले मैं बता देता हूँ, एक्रोविट ये जो पशुओं की भूख के लिए है, हम एंटीबायोटिक लगाते हैं या एंटीबायोटिक बोलस देते हैं, उससे पशुओं की भूख कम हो जाती है, तो उसके लिए हम ये एंटीबायोटिक देंगे। उसके बाद देखिए, सिंगल एंटीबायोटिक सिपेक्सिम ले रहे हैं हम, बेस्ट बोलस सिपेक्सिम एंटीबायोटिक के रूप में हम एक एक बोलस सुबह शाम ये देंगे, एक एक एक्रोविट देंगे। और ये देखिए, एल्बिनो पेन आउट दर्द निवारक मल्हम आता है, इससे हमें सूजन पे मालिश करना है, इससे सूजन में बहुत जल्दी आराम मिल जाता है और दर्द में भी आराम मिलता है। तो इसकी हमें पशुओं के दो से तीन बार मालिश करनी है। और उसके बाद देखिए, एसिक्लोफेनिक पैरासीटामोल एंड सेराडिपेप्टिडेस सूजन के लिए जो आती है, दर्द सूजन बुखार के लिए, ये हमें एक एक बोलस देना है। पशु छोटा है, तीन साल का, इसलिए हम ये तीनों में से एक एक बोलस सुबह शाम हमें देनी है। और ये देखिए, जो मल्हम है, इससे हमें पशुओं की मालिश करना है। यदि हम ये चारों ट्रीटमेंट कर देते हैं तो पशुओं को बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा और बहुत जल्दी सूजन में भी आराम मिल जाएगा। ये देखिए, तीनों प्रकार की बोलस एक्रोविट भूख के लिए है, सिपेक्सिम वेट बोलस जो दे रखी है बेस्ट बोलस के नाम से आती है, ये एंटीबायोटिक है, बहुत बढ़िया रिजल्ट है इसका दर्द सूजन में। और ये सेरिडी फोर्ट आती है, एसिक्लोफेनिक पैरासीटामोल सेराडिपेप्टिडेट की, ये हमें एक एक देनी है, ये कहीं भी इस फार्मूले की मिल जाएगी। और दर्द निवारक मल्हम जो भी हमें मिल जाए, यदि हम ये ट्रीटमेंट कर देते हैं तो कैसा भी सूजन हो पशुओं का बहुत जल्दी रिकवर हो जाएगा और पशु बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। ये ट्रीटमेंट हमें दो से तीन दिन तक चलाना है। यदि हमने दो से तीन दिन तक कर दिया ट्रीटमेंट तो पशु बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा और बहुत जल्दी रिकवर होकर पूरी तरीके से ठीक हो जाएगा और किसी भी तरह का कोई सूजन नहीं रहेगा। यह ट्रीटमेंट प्रेक्टिकली करके बताया गया है, पहले भी प्रेक्टिकली करके देखा गया है, उसके बाद ही हमने ये वीडियो बनाया है। पूरी तरीके से प्रेक्टिकली वीडियो है, इसमें किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है, पशु पूरी तरीके से रिकवर हो जाएगा और ठीक भी हो जाएगा। धन्यवाद।